BPharm medicinal chemistry हम आज पढ़ रहे हैं, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है anti arrhythmic drugs. Anti arrhythmic drugs जैसा कि आप सब जानते हैं, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं हमारी फार्माकोलॉजी में, बट यहाँ पे हम एक बार दोबारा से एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन के साथ हम medicinal chemistry को यहाँ पे सीखेंगे। तो चलिए देखते हैं कि भाई Arrhythmia क्या होता है, कैसे Arrhythmia काम करता है। इसके पहले एक नॉर्मल हम स्ट्रक्चर समझ लेते हैं हमारे heart का। तो देखो, heart में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं। अब heart के पास कुछ ऐसे मसल्स होते हैं, कुछ ऐसे फाइबर्स होते हैं जो कि खुद से जो heart की सेल्स होती हैं वो इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस जनरेट कर सकती हैं और उनको कंडक्ट भी कर सकती हैं। तो यहाँ पे दो सेल्स होते हैं, एक कंडक्टिंग सेल्स होते हैं और एक हमारी होती हैं कॉन्ट्रैक्टिंग सेल्स। अब देखो, इसमें कुछ स्ट्रक्चर्स मैं बना लेता हूँ। तो ये देखिए, दिस, दिस यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है, this is called S A node, या फिर इसको साइनो एट्रियल नोड भी कहते हैं। अब यहाँ से सेकेंड स्ट्रक्चर हम ड्रॉ करते हैं, this is A V node, ठीक है, एट्रियल वेंट्रिकुलर नोड। फिर यहाँ से आता है bundle of His and bundle of branches, और फिर ये होते हुए दिस गोज इनटू आवर, चलो हम इसको इस तरीके से बना लेते हैं, this is our Purkinje fibre. तो यहाँ पे क्या है, bundle of His, bundle branches, bundle branches, और लास्ट में ये हमारा क्या है, परकिंजे फाइबर। ठीक है, बात क्लियर है। तो ये पांच जो चीज़ें हैं ये बहुत क्लियर होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखो, जब हमारा जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स है या ये जनरेट इनिशिएट कहाँ से होता है सर, ये इनिशिएट होता है हमारे एस ए नोड से। तो जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स है, चलो मैं इसको इस तरीके से बना लेता हूँ कि ये क्या है, हमारा इलेक्ट्रिकल इंपल्स है। अब ये जनरेट होता है हमारे एस ए नोड से। अब एस ए नोड से जब ये चला तो अगर हम यहाँ पे एक Electrocardiogram ड्रॉ करें, Electrocardiogram, अब Electrocardiogram ड्रॉ करें तो जब एस ए नोड से ये चला तो ये क्या करेगा, हमारे एट्रिया को कॉन्ट्रैक्ट करेगा। और जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा, देखिए फॉर एग्जांपल जब ये एट्रिया यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है इन दोनों जगहों से, तो इसी चीज़ को हम क्या कहेंगे, this is called the P wave. क्या हो गया, ये P wave हो गया। ठीक है, चलो मैं इसको और नीचे बना लेता हूँ, this is called the P wave. ठीक है, इसको हम कहते हैं P wave. और जब ये कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे हुआ, इसको स्टिमुलेट हुआ, एस ए नोड से इनिशिएट हो गया, अब ये बढ़ते हुए कहाँ जाएगा, नीचे जाएगा। कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा Which is followed to the AV node. अब जब एवी नोड के पास पहुंचा तो एवी नोड क्या करेगा, अब जब इसे कॉन्ट्रैक्ट किया तो जो ब्लड है वो हमारे एट्रिया से होते हुए कहाँ चली जाएंगी, हमारे वेंट्रिकल्स में चली जाएंगी और यहाँ पे इनकी फिलिंग हो जाएगी। अब फिलिंग होने के बाद ये क्या करेंगे, रिलैक्स करेंगे। जब ये रिलैक्स करेंगे तो पूरा टाइम मिलता है एट्रिया से वेंट्रिकल्स में फिल होने का, ब्लड को पंप करने का। तो ये this is followed by, this is followed by the distance between P and Q wave, ठीक है, P and Q wave. Then क्या होता है, अब यहां से जब bundle of His and bundle of branches दोनों, फिर ये जो हमारे इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस है फिर यहाँ से ये क्या होती है, नीचे आती हैं bundle of His and bundle of branches में, तो ये क्या करती हैं, ये क्यू वेव सिंबलाइज करते हैं। क्या करते हैं, क्यू वेव, एंड फिर क्यू वेव यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। लास्ट में हमारे परकिंजे फाइबर पे जैसे ही आते हैं, परकिंजे फाइबर में जैसे ही ये इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस आते हैं, ये परकिंजे फाइबर क्या करते हैं, वेंट्रिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और वेंट्रिकल से जो राइट वेंट्रिकल है उससे कहाँ चला जाएगा, सॉरी मैं ये गलत बना रहा हूँ, ये होता है राइट से कहाँ चला जाएगा, लंग्स में, एंड लेफ्ट वेंट्रिकल से टू द होल बॉडी, यानी rest of the body parts में चला जाएगा, ठीक है। ये बात आपको क्लियर है। तो यहाँ से आपको कौन सी वेव मिलेगी, आर एंड एस वेव, ठीक है, आर एंड एस वेव मिलेगी। और फिर इसको, चलो मैं इसको दूसरे रंग कलर से बना लेता हूँ, इसको भी, क्यू वेव को भी। तो क्यू वेव हम बना लेते हैं आपके ब्लू रंग से। This is our Q wave, and Q wave के बाद, ठीक है, चलो वैसे तो ये सीधा बनना चाहिए, आप सभी को ध्यान रहना चाहिए कि ये क्या है, एक सीधी लाइन है। एंड इसके बाद हम एक दूसरा कलर ले लेते हैं, दिस इज आवर, ठीक है, तो ये कौन सा हो गया सर, क्यू आर एस, ठीक है, आर एस वेव हो गई। This is followed, this is because of our Purkinje fibre stimulation. अब परकिंजे फाइबर से हमको क्यू आर एस मिल गई। अब परकिंजे फाइबर के आगे जब हम जाते हैं तो यहाँ पे हमको मिलता है T wave. और T wave क्या होता है सर, T wave का मतलब है कि अब जो है वेंट्रिकल्स का रिलैक्सेशन हो रहा है और वापस से एक नई साइकिल की शुरुआत यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे क्या हो गया सर, T wave. ये बात आपको क्लियर हो गई। मुझे बस ये बताना था कि ये जितने हमारे स्ट्रक्चर्स हैं, S A node, A V node, bundle of His, bundle of branches and हमारे परकिंजे फाइबर, इनका Electrocardiogram से कैसा रिलेशनशिप है, ठीक। अब इसमें एक बात जान लेना बहुत ज़रूरी है, जो हमारे heart की बीट होती है ये कितनी होती है और कैसे काम करती है। देखो ये heart की बीट अगर पर मिनट काउंट करें तो इट इज़ अराउंड, चलो मैं पेन दूसरा ले लेता हूँ यहाँ से, है ना, अब इसको क्लियर कर देते हैं। अब जो heart की बीट होती है this is around 60 to 100 beats per minute, ठीक है। अब अगर इससे बीट ज़्यादा होती है, अगर इससे बीट ज़्यादा होती है तो उसको हम कहते हैं tachycardia. क्या कहते हैं सर, tachycardia. और अगर इससे बीट कम होती है तो उसको हम कहते हैं bradycardia, bradycardia. ठीक है, बात क्लियर है। अब यहाँ पे ये बातें भी हमने कर ली। अब इसके बाद जो हमारे इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस पाथवे हैं और जो हमारे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग सेल्स हैं, अब इलेक्ट्रिकल कंडक्टिंग सेल्स और कॉन्ट्रैक्टिंग सेल्स दोनों अलग-अलग होती हैं। कंडक्टिंग सेल्स में क्या होता है, सिर्फ फेज थ्री, जीरो एंड फेज फोर होता है, जबकि हमारी जो कॉन्ट्रैक्टिंग सेल्स होती हैं उसमें सभी सेल्स होते हैं। वहाँ फॉर एग्जांपल हमारे जो फेजेस होते हैं जीरो, वन, टू, थ्री, फोर, सभी फेजेस जो होते हैं वहाँ पे मौजूद होते हैं।